नमस्कार, वनइंडिया हिंदी में आपका स्वागत है। मैं हूं शिखा धोरिया। uttar pradesh में कोरोना वायरस से हालात बेहद ही खराब हो गए हैं। मुख्यमंत्री yogi adityanath के बाद अब अपर मुख्य सचिव सूचना Navneet Sehgal, DGP hc awasthi भी कोरोना संक्रमण की चपेट में आ गए हैं। इसके साथ ही Lucknow के DM Abhishek Prakash भी कोविड पॉजिटिव पाए गए हैं। अपर मुख्य सचिव सूचना Navneet Sehgal ने गुरुवार को शुरुआती लक्षणों पर कोरोना वायरस संक्रमण की जांच करवाई थी, जिसके बाद उनकी रिपोर्ट पॉजिटिव आई है। फिलहाल तीनों अफसरों ने खुद को होम आइसोलेट कर लिया है। वहीं खनन निदेशक रोशन जैकब लखनऊ की कार्यवाहक डीएम बनाई गई हैं। आपको बता दें, इसके अलावा बरेली एसएसपी रोहित सिंह सजवान भी कोरोना पॉजिटिव हो गए हैं। एसएसपी दफ्तर अगले 48 घंटे के लिए बंद कर दिया है। इसके अलावा एसपी देहात राजकुमार अग्रवाल पहले से पॉजिटिव हैं और अब एसपी ट्रैफिक की तबीयत भी खराब चल रही है। आपको बता दें, uttar pradesh में पिछले 24 घंटे में कोरोना के 27,426 नए मामले दर्ज किए गए हैं, जबकि 103 लोगों की मौत हुई है। राजधानी लखनऊ की बात करें तो यहाँ 6,598 संक्रमित मरीज मिले हैं, जबकि 35 लोगों की मौत हुई है। इसके अलावा प्रयागराज में 1,758, वाराणसी में 2,344 और कानपुर में 1,403 नए मामले दर्ज किए गए हैं। कोरोना के बढ़ते मामलों को देखते हुए योगी सरकार ने यूपी में हर रविवार कंप्लीट लॉकडाउन लगाने का बड़ा फैसला लिया है। uttar pradesh में अब सभी शहरी और ग्रामीण क्षेत्रों में रविवार को पूर्ण रूप से लॉकडाउन रहेगा। इस दौरान जरूरी सेवाओं को छोड़कर सभी बाजार और दफ्तर बंद रहेंगे। यही नहीं, सभी के लिए मास्क लगाना अनिवार्य कर दिया गया है। बिना मास्क के पकड़े गए तो 1000 रुपए का जुर्माना लगाया जाएगा। इसके अलावा स्वास्थ्य विभाग ने जांच का दायरा भी दोबारा बढ़ाने का फैसला लिया है। विभाग ने अब महाराष्ट्र, दिल्ली, गुजरात और केरल से uttar pradesh आ रहे कामगारों और सामान्य पर्यटकों की जांच करने का फैसला लिया है। इसके लिए एयरपोर्ट, रोडवेज और रेलवे स्टेशन पर स्पेशल जांच टीमें गठित की जाएंगी। ये टीम इन प्रांतों से आने वाले यात्रियों की जांच करेगी। इस खबर में फिलहाल इतना ही। तमाम अपडेट्स के लिए आप बने रहिए वनइंडिया हिंदी के साथ।